नमस्कार दोस्तों and once again welcome to the great Indian panorama आज मैं एक fire making का एक दूसर चीज निकालना चाहता हूं हम इसे कहते है fire cake इसे बनाया जाता है wax candle मौंबत्ती मौंबत्ती से हम बनाते हैं और कुछ न्यूस्पेपर्स चाहिए तो इस टेक्निक्स को हम बना रहे हैं आपका सामिनाज दिखा रहे हैं और अभी सब कुछ लॉक्टाउन है इंडिया में due to corona virus जो कैमेरा में है मेरा बेटा दस साल का निलाव हो देखते है किस तरह से बनाया जाए इसे दोस्तों तो इस फायर केग फायर केग इसे फ्वेल ये फ्वेल हम मनाते है हम युज मिन यूज कहां आप न्यूज सब्छी ले सेकते हैं द्री ऐसे शूप करता है गले हुए कैंडल 222य यॉज़व क्मेट कहनो फ्वेल्च अमेजिये कैंडे खहिन च्याओ क्यडंब्स अगरका पास्टे नह हो तो आप उस्वेल्च शने करते हैं कर सते हैं OS तो इसे भिया यूज कर सेंगे तो यह सब को हमें पिगलाना है हमें एक कॉंटेनर लेना है तीन का मेटल्स कॉंटेनर जिसमें हम इसको पहले पिगलाएंगे तो दोस्तों पहले हम इसे आग पहले आग जलाएंगे झाल कर दिर सो कना है कि आप जलगर उपासर ये अभी इस केंडल्स को हम अंदर डालेंगे तो अभी तो केंडल्स को हम अंदर डाल रहे है अज़िए अज़िए और भी प्रेयों डालेंगे अज़िए तो अभी मेरा पासे ये पिपास स्थिक पिपार को लिए अपके अपने अभी इसे हो को रोल करना है तो इसे डोल करना है आप आज़िए अपकेश पासे अप्राली पर दूलिए अब आप यह सुपली, जो जूत के रसी है यह कोटन रोप से आप इसे टाई करता है इसे टाइटली तो यह अभी इसको टाइटली हमने टाइट जिया इसको टाइट करने के बाद इसे हमें इस तरह जहम दो पनाए गया भी जूट या गौटन स्ट्रिक से इसे को आइट करतेंगे इसको स्टाइटली इन्हों टारेंगे ये खुलना नहीं चाहिए तो आपको दिख रहा है क्या हो गया अभी ये गर्मी से ये सोक कर दिया अभी अंदर में दोस्तों आपका पास में अगर इस तरह का कोटन जगा रोप है तो इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं इसे भी आप दिखो के रखिए और अभी ठड़ा होने दीजिए जो आपको बोला था कोटन रोप पीस अप कोटन रोप इसे भी हमें हम कैंडल में जो डाइलूट किया हुआ कैंडल है जो लिकुट कैंडल से लिकुट वेक्स है उसे हम डाल रहें और इसे अभी हम ठंडा होने देंगे हमने जो भीग विया था वोम बत्तीव के लिकुट में तो उसका बाद में जो रोप था उसका हालत हो गया यह ठंडा होने का बार तो मैं ठीको के रखा था यह पूरा सोग कर लिया यह है न्यूस पेफर जो था न्यूस पेफर रोल का पीस तो इससे क्या होगा इसे अगर हम चलाएंगे तो यह फ्यर का काम करेगा अभी अगर आप यह बैंग में लेते हैं इमर्ज चलाने में आपको दिल्फ करेगा यह पहले मैं देखा ले आता हूं इसको यह देखिए इसका हलर यह इस तरह का हो गया कि यह बहुत समय तर जलेगा और यह आपको मदद करेगा जो फायर मेंगी के वक्त में इसका उपर आप मोटा लक्री रख सकते हैं तो यह और यह जो कैंडल आपको देख रहे पिखल रहा है तो यह बार्णिंग में भी हल्प करेगा तो इसमें कोई स्मेल नहीं आता है कहीं पर कुछ लगने का जोड़त ने यह ऐसा फ्वेल है तो यह आप कैरी कर सकते हैं आपका सर्वाइवल कीट में टू मेक तफायर यह देखिए आप फिखल रहा है लूंब और यह बहुत देद तक यह चलता भी है तो यह आपको सपोर्ट करगा फायर में ही जब है तो दोस्तों यह था फायर केक और आशा करता हूं आपको यह बहुत काम में आएगा यह एक सर्वाइवल का फायर में के पार्ट है तो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए दोस्तों का सब्सक्राइब कीजिए और जरूर सब्सक्राइब कीजिए तर ग्रेट इंडियन पैनरामा नाश्कार